Hello everyone, welcome to Tech Sharmit. आज के सेशन में हम सब क्वेरी का एक और एग्जांपल कवर करेंगे, जिसके लिए पहले मैं क्या करूँगा, आपको कुछ टेबल्स दिखाऊंगा, उन टेबल का हम डेटा देखेंगे, फिर उस डेटा उस टेबल के अकॉर्डिंग हम प्रॉब्लम स्टेटमेंट को समझेंगे कि एक्चुअल में हमारी प्रॉब्लम स्टेटमेंट क्या है, और फिर उस प्रॉब्लम स्टेटमेंट के लिए हम एक क्वेरी का यूज़ करेंगे जहाँ पे सब, सब क्वेरी का भी यूटिलाइजेशन होगा। तो इन शॉर्ट हम एक और सिनेरियो कवर कर रहे हैं जहाँ पे हमें पता चलेगा कि कैसे हम सब क्वेरी की हेल्प से डेटा फैच कर सकते हैं। ठीक है, तो उसके लिए सबसे पहले अपन S T R S Q L यहाँ पे कमांड लिखेंगे जो हमारे को एस क्यू एल की स्क्रीन पे ले जाएगा और वहाँ पे मैं कुछ क्वेरीज आपको दिखाऊंगा। तो अभी के लिए मैंने दो टेबल बनाई है। पहली टेबल मेरी है स्टूडेंट्स नेम से, ठीक है, पहले टेबल हमारे पास ये है grades एक टेबल, और एक टेबल है हमारे पास स्टूडेंट्स। ठीक है, मैं आपको दोनों क्वेरीज वापस दिखाता हूँ। तो पहली टेबल हमारे पास क्रिएट टेबल स्टूडेंट नेम से, जहाँ पे हमारे पास स्टूडेंट आईडी है, स्टूडेंट नेम है, एज है और क्लास है। ठीक है, ये एक ऑलरेडी टेबल क्रिएट हुई हुई है। उसके बाद में सेकंड जो टेबल है हमारे पास वो है ग्रेड नेम से। ठीक है, उसका भी क्वेरी मैं आपको दिखाता हूँ। मैं ऑलरेडी ये टेबल्स क्रिएट कर चुका हूँ। ये सेकंड टेबल है जहाँ पे grades हमने ग्रेड की डिटेल है। तो इसमें क्या है हमारे पास, स्टूडेंट आईडी है, सब्जेक्ट है और ग्रेड है। अब इन टेबल का डेटा देखते हैं, फिर डेटा देखने के बाद में हमारे को पता चलेगा कि हमारी रिक्वायरमेंट क्या है। तो यहाँ पे लिखते हैं सेलेक्ट स्टार फ्रॉम, ये एक नॉर्मल क्वेरी में रन कर रहा हूँ, शर्मित वन स्लैश, और यहाँ पे अब लिखेंगे पहले स्टूडेंट्स। तो इस स्टूडेंट डेट में क्या है, स्टूडेंट का आईडी, स्टूडेंट का नेम, और अगर शिफ्ट एफ एट करूँगा तो आपको दिखेगा एज और क्लास भी मेंशन है। तो इसमें तो इतना ही डेटा है, एज क्लास तक डेटा। दूसरी टेबल जो है वो है हमारे पास grades. तो यहाँ पे मैंने लिखा grades. यहाँ पे हमारे पास क्या है, स्टूडेंट आईडी है और सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट में मैथ है, और अगर आप यहाँ पे देखो तो ग्रेड भी अवेलेबल है। अब देखते हैं हमारी रिक्वायरमेंट क्या है। तो उसके लिए मैं डायरेक्ट आपको वो ज्वाइन की वो क्वेरी दिखाता हूँ जहाँ पे मैंने यहाँ सब क्वेरी का यूज़ किया हुआ है। उस सब क्वेरी को देख के आपको क्लियर होगा कि हाँ हम किस पर्पज से उस सब क्वेरी को लिखे हैं। तो उसकी सब क्वेरी मैं यहाँ पे रिट्रीव करता हूँ। हाँ, ये वाला हमारा सब क्वेरी मेन सब क्वेरी है। तो इसमें हम क्या कर रहे हैं सब क्वेरी में, इसमें हमने लिखा select student ID, student name from students table. तो अभी सिर्फ इतना पोर्शन अगर आप देखो तो हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, स्टूडेंट आईडी को फेच कर रहे हैं और स्टूडेंट नेम को फेच कर रहे हैं। कहाँ से, स्टूडेंट्स टेबल से। और उसके बाद में हमने एक वेयर कंडीशन लगाई है कि स्टूडेंट, हमें सिर्फ वही रिकॉर्ड फैच करना है जहाँ पे student ID in in operator का हम यूज़ कर रहे हैं, मैच करे किससे, student ID from grade table where subject is math and grade is A. तो हमें क्या एक्चुअल में ये करना है कि हमें सिर्फ उस स्टूडेंट का डिटेल फैच करना है जिन जिसके मार्क हैं वो सब्जेक्ट जिसका जिसका मैथ सब्जेक्ट में ग्रेड ए हो, ठीक है। और इन हमने यूज़ इसलिए किया कि जो भी इससे रिलेटेड स्टूडेंट्स होंगे उनको ये फैच करके लाएगा। तो अगर मैं यहाँ पे एंटर हिट करता हूँ तो आपको डेटा क्या मिल रहा है, student ID one, student name John, और शिफ्ट एट एफ एट करने के बाद ओके हमने दो ही डेट फैच किए थे, दो कॉलम, तो ये दो कॉलम के लिए हमारे को डेटा लेके आया। बट एक्चुअल में हो क्या रहा है, यहाँ पे दो क्वेरी यूज़ कर रहे हैं जिसको हम Sub-Query बोलते हैं। तो ये सेकंड ये वाली जो क्वेरी है वो Sub-Query है और ये इंटरनल क्वेरी है, ठीक है, ये इंटरनल है और ये वाली आउटर क्वेरी है। तो जब भी हम Sub-Query यूज़ करते हैं तो क्या होता है, पहले वो सबसे पहले इंटरनल क्वेरी को एग्जीक्यूट करता है। तो उस केस में क्या होगा, सबसे पहले ये वाली क्वेरी चलेगी, सेलेक्ट करेगी स्टूडेंट आईडी को कहाँ से, grades टेबल से, जहाँ पर सब्जेक्ट मैथ हो और ग्रेड ए हो। इस तरह से आप एंड लगा के या और लगा के और भी कंडीशंस यहाँ पे मेंशन कर सकते हो जैसे भी आपकी नीड है, ठीक है। बट अभी के लिए मैंने क्या लगाया, एक तो मैंने चेक किया कि जो सब्जेक्ट है वो मैथ होना चाहिए और ग्रेड है वो ए होनी चाहिए। अगर ऐसा है तो वो जो स्टूडेंट आईडी है उसको फिर वो मैच करेगा आउटर क्वेरी से इन ऑपरेटर के साथ। तो आउटर क्वेरी में क्या मैच हो रहा है, आउटर क्वेरी में चेक कर रहे हैं हम, फैच तो कर रहे हैं स्टूडेंट आईडी और स्टूडेंट नेम को स्टूडेंट टेबल से, और वहाँ पे मैच करवा रहे हैं कि अगर स्टूडेंट आईडी उस क्वेरी के इक्वल है, जो इस क्वेरी से जो आउटपुट है उसकी अगर इक्वल है तो उसको प्रिंट कर दो। तो यहाँ पे हम करते हैं एंटर। एंटर करने के बाद में आपको क्या मिला, स्टूडेंट आईडी, स्टूडेंट नेम। तो ये एक पूरा एग्जांपल है Sub-Query से रिलेटेड। अब क्वेश्चन आता है कि अगर हमारे को सेम चीज़ हमारे को एक sqlrpgle प्रोग्राम में यूज़ करना तो वो कैसे होगा। तो उसके लिए मैं आपको एक सैम्पल प्रोग्राम दिखा देता हूँ, उसमें आप बस कुछ कस्टमाइजेशन करके उस प्रोग्राम को भी आप यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे हम सबसे पहले क्या कर रहे हैं, हमने एक कांस्टेंट बनाया SQL state underscore valid name से फाइव टाइम ज़ीरो के साथ, और इस कांस्टेंट को हम यूज़ करेंगे अपनी क्वेरी को वेरीफाई करने के लिए कि वो प्रॉपर एग्जीक्यूट हुई या नहीं। उसके बाद में ये डेटा स्ट्रक्चर, ये एक्चुअल में प्रोग्राम किसी और पर्पज से बनाया था, बट मैं आपको खाली मेन मेन चेंजेस बता रहा हूँ जो आप करके इस क्वेरी के लिए भी इसको यूज़ कर सकते हो। तो उसके लिए क्या करना होगा आपको, सबसे पहले तो एक डेटा स्ट्रक्चर वो बनाना होगा जो आपका क्वेरी की रिक्वायरमेंट है। तो इस क्वेरी में क्या रिक्वायरमेंट है, इसमें हमारे को स्टूडेंट आईडी और स्टूडेंट नेम पिक करना है। तो आपका डेटा सब स्ट्रक्चर का सब फील्ड भी यही होना चाहिए, स्टूडेंट आईडी और स्टूडेंट नेम, ठीक है। ये sqlrpgle प्रोग्राम हम ऑलरेडी काफ़ी बार डिस्कस कर चुके हैं, इसलिए मैं सेपरेट प्रोग्राम नहीं बना रहा, मैं खाली आपको मेन क्वेरी समझा रहा हूँ और मेन क्वेरी को कैसे यूज़ करना है वो जस्ट यहाँ पे कस्टमाइजेशन बता रहा हूँ।
अगर आपने बिल्कुल भी अगर आपको आइडिया नहीं है sqlrpgle प्रोग्राम्स का, तो आप क्या कर सकते हो, प्रीवियस सेशंस को वॉक थ्रू कर सकते हो। वो सारे सिक्वेंशियल सेशन है, तो उससे आपको क्लियर हो जाएगा कि ये ये सब चीज़ें कैसे होती है। बट अभी के लिए हम मेनली फोकस कर रहे हैं सिर्फ सब क्वेरी पे, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, डेटा स्ट्रक्चर के सब फील्ड बनाने हैं जो भी आपका क्वेरी फेच कर रहा है उसके अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे क्या फेच हो रहा है, स्टूडेंट आईडी, स्टूडेंट नेम। उसके बाद में आपको कमिट नन पे सेट करना है और यहाँ पे एक्चुअल जब आप कर्सर बना रहे हो तो उस जगह पे आपको अपनी क्वेरी को इस क्वेरी से रिप्लेस करवा देना है। और कर्सर का नेम भी जो भी आपकी, जैसे अगर हम स्टूडेंट का डेटा फैच कर रहे हैं तो उसको बना देंगे ओडीआई, ओडीआई, जैसे ओडीआई डेटा यहाँ पे लिखा हुआ है तो वहाँ पे आ जाएगा स्टूडेंट डेटा। कर्सर बन जाए, कर्सर बनने के बाद में हम कर्सर को ओपन करेंगे तो लिखना है exec SQL open ODI data, जो भी आपका कर्सर नेम है वो आएगा। फिर आपको एक लूप रन करना है और उस लूप में कंडीशन इस तरह से रख सकते हैं कि do while SQL state is equal to SQL state underscore valid, तो फेच करो next data, one by one next data fetch करोगे और जो भी आपका डेटा स्ट्रक्चर का नेम है वो यहाँ आप मेंशन करोगे। उसके बाद में बेसिक वैलिडेशन आप कर सकते हो। तो यहाँ पे हम चेक कर रहे हैं एसक्यूएल स्टेट, अगर 2000 है तो डिस्प्ले कर दो एंड ऑफ फाइल, अगर नॉट वैलिड है तो प्रिंट कर दो एरर एनकाउंटर्ड लीव। और अगर सब कुछ सही है तो उस केस में जो भी वैल्यूज आपने फेच करी थी डेटा स्ट्रक्चर में उसको आप प्रिंट करा सकते हो। और यहाँ पे एंड इफ करके बाद में कर्सर को हम कर देंगे क्लोज। कर्सर क्लोज हो गया, उसके बाद में आई को ऑन करना है। जैसे ही आप इस प्रोग्राम को फिर बाद में रन करोगे तो वो आपको आपका डेटा शो कर देगा। और अगर उसमें कुछ भी एरर जनरेट होता है तो उस एरर वाली कंडीशन में वो आपको एसक्यूएल स्टेट एरर एनकाउंटर्ड का मैसेज शो कर देगा। तो ये ये सब बेसिक चीज़ें हम ऑलरेडी बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं कि कैसे sqlrpgle प्रोग्राम बनता है, कैसे कंपाइल होता है। बट अगर फिर भी आपको आइडिया नहीं है उसका तो आप प्रीवियस सेशंस गो थ्रू कर सकते हो, बिकॉज इस सेशन में हम मेनली अभी जो सीरीज़ हमारी चल रही है उसमें हम यही फोकस कर रहे हैं कि कैसे हम सब क्वेरीज का यूटिलाइजेशन कर सकते हैं, वही हमारी प्रायोरिटी है। बट अगर आपको एसक्यूएल सीखना है तो आप आ, मतलब मैं यही रिकमेंड करूँगा कि आप इनिशियल से पूरा एक सीक्वेंस के साथ समझें, जिससे आपको यहाँ तक आने में प्रॉब्लम ना हो और ये टॉपिक भी इजीली समझ में आ जाए, ठीक है। तो इस सेशन में हमने क्या डिस्कस किया, हमने डिस्कस किया कि कैसे सब क्वेरी की हेल्प से हम स्टूडेंट के रिकॉर्ड को फेच करके ला रहे हैं। ये एक अलग एक एग्जांपल हमने कवर किया जिसमें हमारी रिक्वायरमेंट थी कि हमें वही डेटा पिक करना है जिसका, जिस स्टूडेंट का सब्जेक्ट मैथ में ग्रेड ए हो। अगर ऐसा है तो उस केस में आप डेटा को फेच करेंगे और इन ऑपरेटर हमने यहाँ पे यूज़ किया हुआ है तो उस अकॉर्डिंग हमारा डेटा ये लेके आएगा। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर आप सब क्वेरी यूज़ कर रहे हो तो मोस्टली हम दो टेबल के साथ ही यूज़ करते हैं, ऑल दो हम सिंगल उसके साथ भी रेप्लिका बना के यूज़ कर सकते हैं सब क्वेरी, बट यहाँ पे हम दो टेबल यूज़ कर रहे हैं। पहली है स्टूडेंट्स और दूसरी है हमारे पास ग्रेड नेम से, और उन दोनों में जो भी कंडीशंस हम अप्लाई कर रहे हैं वो हमारी सब क्वेरी डेटा फेच करके ला रही है। ठीक है, तो इस तरह से हम सब क्वेरी की हेल्प से डिफरेंट डिफरेंट सिनेरियोज के लिए ऐसी क्वेरी लिख सकते हैं जो अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग डेटा फेच करें। एक बार आपको एग्जांपल्स क्लियर हो गए, उसके बाद में फिर आप कोई भी कंडीशन हो उस अकॉर्डिंग अपने सब क्वेरी को डिज़ाइन कर सकते हो। ठीक है, तो इस सेशन के लिए इतना ही था। नेक्स्ट सेशन में बाकी टॉपिक डिस्कस करेंगे। So thank you for watching Tech Sharmit.